हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ दीप्ति, मेरे YouTube channel learn with me में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाएँगे हेल्दी हलवा। अगर खून की कमी है तो ये हलवा अवश्य खाएँ। मैंने यहाँ पर शुगर का इस्तेमाल किया है। आप कोई भी हेल्दी ऑप्शन चूज़ कर सकते हो, लाइक गुड़ यानी कि जैगरी और खड़ी शक्कर, कुछ भी इस्तेमाल करके आप बना सकते हो। सबको हेल्दी खाना तो है, लेकिन टेस्ट में मज़ेदार होना चाहिए। तो आज बस वही देखेंगे कि ये बीट रूट का हलवा हम कितना हेल्दी और टेस्टी बनाते हैं। वैसे ये बीटरूट हम सैलेड में खाते हैं, लेकिन अगर किसी को ये कच्चा बीटरूट पसंद नहीं है सैलेड में खाना, तो आप इस तरह भी उसको टेस्टी बनाकर भी खा सकते हो। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक किलो बीटरूट यानी कि चुकंदर ले लिया है। इसको हम पील कर लेंगे और छोटा या बड़ा जैसा भी आपको अच्छा लगे हम उसको ग्रेट कर लेंगे। इतनी अच्छी अच्छी टेस्टी और हेल्दी रेसिपीज़ दिखाती हूँ, लेकिन उसके लिए आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। तो अभी तक आपने सब्सक्राइब कर लिया है कि नहीं? नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से कर दीजिए। मेरी चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपको एक भी रुपया नहीं देना पड़ेगा। तो यहाँ पर हमारा चुकंदर ग्रेट होके रेडी है। अब एक पैन में मैंने वन फोर्थ कप घी ले लिया है। वैसे ये बीट रूट यानी कि चुकंदर खाने में बहुत टेस्टी होता है, कच्चा या बॉईल किया हुआ। घी के गर्म होते ही हम इसमें ग्रेट किया हुआ बीटरूट डाल देंगे। इसको अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। साथ में हम चम्मच से चलाते जाएँगे ताकि वो पैन में चिपके नहीं। ये हलवा बनाने में बहुत ही आसान है और बहुत ही जल्दी बन जाता है और खाने में सबको पसंद भी आएगा। तो यहाँ पर मैंने 300 सौ दूध ले लिया है, वो डाल देंगे। इसमें हम इस बीटरूट को पका लेंगे। दूध यहाँ पर जल जाए और अच्छे से हमारे बीटरूट पक जाए तब तक इसको हम चलाते रहेंगे। 50 ग्राम मैंने नारियल का बुरादा ले लिया है 100 ग्राम खोया यानी कि मावा ले लिया है। अपनी इच्छानुसार हम इसमें ड्राई फ्रूट डाल देंगे और शुगर ले ली है। जैसे मैंने आगे बताया, शुगर की जगह आप जैगरी यानी कि गुड़ और शक्कर दोनों में से किसी का भी प्रयोग कर सकते हैं। बीटरूट अच्छे से पक जाए तब तक हम इसको पकाएँगे। बाद में हम डाल देंगे यहाँ पर हमारे जो ड्राई फ्रूट्स कट करके रखे हैं वो मैंने यहाँ पर काजू और बादाम कट करके रखे थे, वो डाल रही हूँ।
आप अपनी पसंद के अनुसार कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हो। यहाँ पर जो नारियल का बुरादा था वो मैंने अब डाल दिया है। सबको अच्छे से मिला लेंगे। जब सब अच्छे से मिल जाए तो उसमें हम स्वाद के अनुसार शुगर डाल देंगे। मैंने यहाँ पर वन फोर्थ कप लिया है, आप अपनी पसंद से डाल सकते हो। शुगर डालने से वो अपना पानी छोड़ देगा और हलवा ढीला ढीला हो जाएगा। लेकिन जब तक पानी ना जल जाए तब तक हमें इसको पकाना है। जब पूरा पानी जल जाएगा तब हम उसमें डालेंगे खोया। अगर खोया नहीं है कोई बात नहीं, कंडेंस्ड मिल्क डाल देना है। अगर कंडेंस्ड मिल्क डाल रहे हो तो शुगर की क्वांटिटी कम कर देना। वो भी नहीं है मिल्क पाउडर डाल दो। मिल्क पाउडर भी नहीं है कोई बात नहीं, घर की मलाई तो होगी ही, तो वो डाल देना। ऑप्शन बहुत सारे दिए हैं, जो आपको पसंद आए वो करना। बेसिकली हम हलवे को यहाँ पर रिच और स्वादिष्ट बना रहे हैं। बस अब आप यहाँ पर देख सकते हो हलवा की कंसिस्टेंसी परफेक्ट हो गई है। तो यहाँ पर मैंने गैस बंद कर दिया है। मेरे पास ये मोल्ड है, उसको ग्रीस करके मैं इसमें डाल दूँगी। रूम टेम्परेचर पर आ जाए उसके बाद मैंने थोड़ी देर इसको फ्रीज में रख दिया था ताकि जल्दी से ठंडा हो जाए। ये हलवा ठंडा ठंडा या गर्मा गर्म दोनों बहुत ही अच्छा लगता है। आपको जिस तरह पसंद हो उस तरह से खा सकते हो, इसके लड्डू बना सकते हो। मैंने यहाँ पर चौकोर काट लिया है। तो हलवा रेडी हो गया है और पीस भी कर लिए हैं। तो चलिए अब इसको सर्व कर लेते हैं। ऊपर से मैंने एक एक काजू और रख दिए हैं ताकि दिखने में अच्छा लगे। तो इतना अच्छा कलर, इतना अच्छा टेक्सचर और इतना स्वादिष्ट हलवा कौन बनाना नहीं चाहेगा, राइट? मार्केट में बीटरूट बहुत ही अच्छे मिलते हैं, तो आज ही लेके आइए और बनाइए ये बीटरूट का हलवा। मिठाई कभी भी खाई जा सकती है, उसके लिए कोई त्योहार की राह देखने की ज़रूरत नहीं। वैसे त्योहार चल ही रहे हैं तो आप इस तरह भी बना सकते हो। तो मुझे आशा है आपको आज की मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर कर देना और एक छोटा सा भी कमेंट कर देना ताकि मुझे पता चले कि आपको वीडियो कैसा लगा है। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद। प्लीज़ लाइक करना।